गरीब सस्राल में आया नया कंबल और हीटर हाँ बहु चल मैं राशन लेने जा रही हूँ सरकार की तरफ से फ्री का राशन मिलता है ऐसे कैसे छोड़ दूँ ऐसा कहने के बाद नीलम राशन लेने चली जाती है और गीता मुन्ना को सुला कर घर के कामों में लग जाती है कुछी देल में नीलम सरकार द्वारा मिला हुआ फ्री का राशन लेकर घर में रख देती है जिसमें एक बोतल मिट्टी का तेल भी होता है यह समान यहीं रख देती हूँ और थोड़ी सी लकड़ी लाकर सबसे पहले मिट्टी के तेल से लकड़ियां जलाओंगी बहुत जादा ठंड हो रही है नीलम ऐसा सोच कर लकड़ी लेने के लिए चली जाती है तो वहीं गीता का मुन्ना जग जाता है जिसके बाद वह लुड़कते लुड़कते मिट्टी के तेल की बोतल के पास पहुच जाता है और वह उसी के साथ खेलने लगता है और इसी के चलते मिट्टी के तेल की बोतल पूरी खाली हो जाती है और सारा मिट्टी का तेल बहता हुआ कंबल पर पहुच जाता है तब ही वहाँ नीलम आती है अरे ये सब क्या हो गया, यह मुन्ना ने क्या कर दिया सारा मिट्टी का तेल कंबल के ऊपर ही गिरा दिया पूरा का पूरा कंबल खराब हो गया नीलम को ऐसा बोलते देख गीता फौरन सारे काम छोड़ कर घर के अंदर आती है जहां वो देखती है कि पूरे कंबल पर मिट्टी के तेल और घर के अंदर चारों तरफ मिट्टी के तेल की बद्बू फैल जाती है अरे माजी ये सब क्या हो गया? ये सब कैसे हुआ? नीलम गीता को बताती है इसे सुनने के बाद वो भी बहुत जादा उदास हो जाती है उनके पास एक ही तो कंबल था जो की अब खराब हो चुका था ये भगवान अब हमारी सर्दियां कैसे बीतेंगी? इस कंबल के सहारे ही तो हम लोग जैसे तैसे करके गुजारा कर रहे थे लेकिन देखो अब ये कंबल भी नहीं बचा अब हम लोग रात को ठंड में क्या उड़ेंगे? सही बोल रहे हो माजी पूरे कंबल में मिट्टी का तेल तेल हो चुका है अगर जरा भी कोई चिंगारी हुई तो पूरा कंबल चल जाएगा जिससे हमारी जान को खत्रा है गीदा ऐसा कहकर उस कंबल को अपने घर के बाहर आंगन में फेक देती है और वहीं दूसरी तरफ उसका पती उमेश गाव के नाले में ठंडे ठंडे गंदे पानी में घुसकर साब सफाई कर रहा होता है हाई हाई बहुत ठंडा पानी है और ये ठंडी ठंडी हवाओं में तो और भी ज़्यादा ठंड लग रही है उमेश ऐसा बोल ही रहा था कि तभी उसका मालिक आता है और उसे डाटने लगता है उमेश क्या ही करता बेचारा वह चुपचाप डाट सुनने के बाद भी नाले साफ करता है और अपना काम करता रहता है शाम को वा काम करने के बाद अपनी मालिक के पास पैसे लेने जाता है लेकिन उसका मालिक उसी समय बहाने बना देता है काम का अज दूसरा दिन है और तू इतनी जल्दी पैसे लेने आ किया अभी कोई पैसे नहीं है कम से कम हफ़ता वर तो काम कर उसके बाद पैसे देता हूँ ठीक है मालिक जैसा आप कहो लेकिन हमारी घर में बहुत परेशानी है मालिक दो-चार दिन में पैसे दे देना अहाँ चल ठीक है अब जा यहाँ से पता नहीं कहां से मोठा कर आ जाते हैं यह सुनकर उमेश अपने घर वापस लोट आता है जहां उसे बहुत जादा ठंड लगती है और वो आते ही सबसे पहले अपनी पत्नी से कहता है अरे यहाँ मुन्ना चटाई पर ऐसे ही लेटा हुआ है कंबल का है मुन्ना को ठंड लग गई तो और मुझे भी ठंड लग रही है उमेश के पूछने पर गीता उसे सब कुछ बताती है जिससे सुनने के बाद उमेश भी पहुर साधा परिशान हो जाता है अब उनके पास और कोई साधन नहीं था जिसके चलते बेचारी गीता घर की कूने में देखती है कि दो फटे हुए पर्दे पड़े हुए हैं जिससे वो पर्दो को जोड़ कर बढ़ा कर लेती है और रात को वो सभी एक साथ जब सोते हैं तो पर्दे ही ओड लेते हैं रात भर उन्हें बहुत साथा ठंड लगती है अगले दिन सुभा तक उमेश की और मुन्ना की बहुत साधा तवियत खराब हो जाती है क्या हुआ जी अभी तक सो रहे हो काम पर नहीं जाना है क्या जैसे ही गीता उमेश को हाथ लगाती है उसका बदन बहुत ज़्यादा तप रहा होता है अरे ये क्या इनका बदन तो बहुत ज़्यादा तप रहा है लगता है रात भर ठंड में सोने की वज़े से हालत खराब हो गई है वहीं जब गीता अपने बच्चे मुन्ना को दूद पिलाती है तो उसकी तब्यद भी खराब हो जाती है और वो भी बुखार में होता है देखो नमा जी एकी दिन में क्या हो गया यहां पर उमेश जी की तबियत खराब हो गई और यहां मुन्ना भी बुखार में पड़ा है हमारे पास तो इतने पैसे भी नहीं है कि हम इने दिवाईयां दिला सके यह कैसी मुसीबते पढ़ रही है उपर से यह ठंड भी बढ़ती ही जा रही है नीलम ऐसा कहते हुए कपकपा रही होती है अपने परिवार की यहाला देख कर गीता को बहुत दुख होता है उसने जो पैसे जोड़े हुए होते हैं उन पैसों से वो अपने पती और अपने मुन्ना को दवाई तो दिला देती है लेकिन बिना कंबल की उन्हीं जला भी आराम नहीं मिल पाता लगता है मुझे ही कुछ करना होगा उमेश जी की तबियत के चलते अब वो काम पर तो जानी ही पाएंगे घर का कुजारा भी करना है और मुन्ना को दवाई भी दिलानी है गीता ऐसा सोच कर काम ढूनने के लिए निकल पड़ती है सारा दिन यहां से वहां धक्के खाने के बाद उसे कहीं काम नहीं मिलता लेकिन बहुत मुश्किलों के बाद एक औरत उस पर तरस खाकर उसे अपने घर की साफ सफाई का काम दे देती है लेकिन वह औरत बहुत जादा घडूस होती है उसके पास कोई भी नौकरानी टिक नहीं पाती थी क्योंकि उसे किसी पर भी भरोसा नहीं होता जितना काम बता रही हूं उतना ही करना है और कभी भी हमारे कमरों के अंदर नहीं जाना है याद रखना जो कहा है अगर तुमने नहीं माना तो जब नौकरी से निकालूंगी तो एक फूर्टी कौडी नहीं दूंगी अभी तो मुझे पैसों की बहुत जरूरत है मेरे पास यहां काम करने के अलावा और कोई चारा भी नहीं है यह जैसा कहती है मुझे कर लिना चाहिए गीता ऐसा सोच कर वहां काम करना शुरू कर देती है वहां काम करते करते उसे कुछ दिन हो जाते हैं जिसके चलते केसरी उसकी नियत को देखने के लिए जहां मर्जी अपने पैसे छोड़ कर चली जाती लेकिन जब वापस आती तो उसे उसके पैसे वहीं पर मिलते इसी के चलते केसरी को गीता की उपर भरोसा होने लगता है लेकिन एक दिन केसरी उसे थाली में कुछ लिजाते हुए देखती है मुझे तो पता ही था ये लड़की चोर है जलूर कुछ चुरा कर ले जा रही होगी देखो तो सही आखिर कहां जा रही है और इसने क्या चुराया है आज तो मैं ऐसे रंगे हाथ पकड़ूंगी केसरी ऐसा सोच कर गीता का पीछा करती है गीता जैसे ही घर पहुशती है वह उस थाली के अंदर से केसरी के घर का बचा हुआ खाना निकाल कर अपने परिवार को खिलाती है और कहती है मेरी मालगिन बहुत खडूस है उसे बता कर लाती तो शायद खाना नहीं देती क्योंकि उसे तो मुझ पर भरूसा ही नहीं है और मैं आप लोगों को भूगा नहीं देख सकती थी इसलिए वहां से खाना चुरा कर लाई हूँ ये लीजे खा लीजे अपनी आँखों से ये नजारा देख कर केसरी को उन लोगों पर बहुत तरह साता है जिसके चलते वह उन्हें देख कर अपने मन में सोचती है कितने गरीब हैं ये लोग पास तो खाना भी नहीं है उपर से घर के परदे ओड़ लेते हैं ना कंबल है ना हीटर है किस तरह से ग रहती है एक बार मुझे किसी पर भरोसा हुआ है ये लोग एक कंबल हीटर तुम्हारी सरदी के लिए और या कुछ पैसे हैं ये तुम्हारे काम आएंगे कंबल और हीटर को देख कर गीता की आँखों में आसुआ जाते हैं वह अपनी मालकिन से कुछ कहने ही पाती उस दिन वह बहुत खुश होती है वह कंबल और हीटर को अपने घर ले आती है जहां वह हीटर अपने टूटे फूटे घर में चला देती है देखा कितने जल्दी इसने हमारे इस टूटे फूटे घर को भी गर्म कर दिया अब तो ठंडी नहीं लग रही है ये लोग मेश्टी कंबल आपको बहुत ठंड लग रही थी अब आपकी चल्दी से तब ये ठीक हो जाएगी और मेरा मुन्ना भी ठीक हो जाएगा कंबल और हीटर को देखकर सभी लोग बहुत खुश होते हैं आखिरकार गीता की महनत सफल हो जाती है वहीं कुछ लोग बाहर से खडूस तो होते हैं लेकिन दिल के बहुत नरम होते हैं और वह दूसरों की मदद भी करते हैं बहुँ तुम तीनों अपसे काम पर नहीं जाओगी ऐसे गर्भवती हालात में तुम्हें ये काम वाम नहीं करने दूगी मैं मा जी हम काम नहीं करेंगे तो घर का किराया कहां से भरेंगे और हाँ एक बात और हम पर तो फिर खाने के लिए पैसे भी नहीं है जानती हूँ बहु लेकिन ऐसे गर्भवती हालात में वो भी जब सर्दी पढ़ रही हो मैं तुम्हें काम करने नहीं जाने दूगी तुम्हारी जगा आज से मैं काम पर जाओंगी मा जी यह आप क्या बोल रही हो इतनी सर्दी में नदी पर कपड़े धोना असान नहीं है और आपकी तो वैसे भी अब उम्र हो चलिये मैं भला ही जिस्म से बुड़ी हो गई हूँ लेकिन बेटा मैं हार मानने वालों में से बिलकुल नहीं हूँ मैं तुम्हारी जगा काम पर जाकर सब कुछ संभाल लोंगी मेरे माबापने बच्पन में मुझे घी की रोटियां खिलाई थी इसलिए ये जिस्म अब भी काफी ताकतवर है तुम तीनों घर में रहकर अपना और इननी जानों का खयाल रखना जो तुम्हारे पेट में पल थोड़ा सा आराम तो दे सकती हूं ठीक है माजी अगर आप इतना बोल रहे हैं तो हम आपको नहीं रोकेंगे लेकिन मा अगर आपको थोड़ी से भी परिशानी लगे तो आप उस काम को छोड़ देना ठीक है बहू अच्छा अब मैं चलती हूं कमला अपनी तीनों प्रवती बहूं को घर में छोड़ कर खुद काम पर निकल गई अरे कपड़े धोने में भी कुछ हैं उन्हें तो मैं नदी में डुबा डुबा कर यूहीं धो दूंगी अरे पता भी नहीं चला कि कभी ये जगा आ गई अमा बोलो क्या धुलवाना है डाग तेल का हो या हो चत्नी अचार सब कुछ मेरे हाथों के आगे है वेकार बोलिए क्या चमकाना है चमकाना नहीं है मैं खुद यहाँ पर कपड़े चमकाने आई हूं मेरी तीन बहुए यहाँ पर धुलाई का काम करने आती हैं अच्छा तो आप देवी मेगा और वर्शा की मा हो जी हाँ अपसे कुछ दिनों तक उनकी जगा मैं काम करने आया करूंगी हाँ कोई दिख़त नहीं है लेकिन अमा जी उन तीन जवान औरतों के बरावर आप काम कर पाओगी पता नहीं जितना मुझसे हो सकेगा मैं उतना करूंगी ठीक है तो ये सारे पड़े हुए कपड़े चमका दीजिए और हाँ मा वैसे मैं बड़ा नरम दिल हूँ लेकिन काम के मामले में बड़ा सक्त हूँ इसलिए ज़रा ठीक से काम करना कमला वहाँ उस धोबी के कपड़े धोने लग गई उसकी टांगे पानी में थी और सर्दी में वो खुद भी पूरी पानी में भीग चुकी थी मेरा तो हाथ भी नहीं चल रहा है पता नहीं मेरी बहुए कैसे ये काम कर लेती है बिचारी बूरी कमला ने बहुत देर तक उन कपड़ों को धोया लेकिन लगभग दो घंटे के बाद कमला के हाथ ठंड की वज़ा से चलना बंद हो गए मुझे तो बहुत सर्दी लग रही है अब मुझसे ही कपड़े नहीं धुल पाएंगे क्या हुआ अम्मा जी क्यों रुक गई मेरे तो सर्दी से हाथ पाओ जाम हो रहे हैं क्या मैं कुछ देर बाद काम कर लू अम्मा मैंने आपको शुरू मैं ही बोल दिया था कि मैं हर चीज में समझाओता कर सकता हूँ लेकिन काम मैं no compromise और वैसे भी आपकी जितनी उमर हो चली है अब आपसे काम नहीं होगा आप अपने घर जाईए पर मेरी बात तो सुनो अम्मा मुझे ज़्यादा मत समझाओ तुमसे अब ये हो न पाएगा इसलिए अच्छा होगा कि तुम घर जाकर मेथी तोड़ो और गर्मा गरे में बैठ कर पराठी बनाओ मुझे ज़्यादा अपनी सलाह मत दे जाओ अम्मा अब तुम्हारे शरी में काम करने की जान नहीं है तो तुम आज का अपना महंताना लेकर घर लोट जाओ उस धोबी ने कमला को काम पर से निकाल दिया और जितने उसने कपड़े धोय थे उन सभी का महंताना उसे दे दिया कमला उन पैसों से अपनी बहूँ के लिए ताकत की दो एक चीज़े ले आए मा अरे तुम इतनी जल्दी कैसे आ गई मा को इतनो जल्दी आना ही था हमारे मालिक की आदत तो तुम सब जानती ही हो और तो और इतनी सर्दी में मा जी ने हमारे लिए जाने की हिम्मत की बस वही काफी है बहूँ मुझे माफ कर दो मेरी वज़ा से तुम भारा भी वो काम छिन गया माफी मत मांगिये माजी अगर आज हमारा कोई काम छीना है तो इसका मतलब कल हमारा कुछ बहतर इंतजार कर रहा है और इसलिए ये काम हाथ से कया है बस और कुछ नहीं सही कहा तुने बहूँ अब आप भी बैट चाहिए हमारे लिए आपने बहुत मेहनत कर ली है चलिए अब मिलकर हम सभी खाना खाते हैं तीनों बहूँ अपनी सास के साथ खाना खाने बैट गई और उन्होंने खूब बाते करते हुए खाना खाया ऐसे ही दो-चार दिन बीट गए प्रेगननसी की वज़ा से बहुए काम पर भी नहीं जा रही थी और काम पर ना जाने की वज़ा से उनके घर में भी अपकिल्लत शुरू हो गई थी और घर का मकान मालिक भी अपना रुका हुआ किराया माग रहा था कमला और उसकी वहुँँ पर पैसे तू थे नहीं इसलिए उन्हें वो घर ही छोड़ना पड़ा और वो चारो ही फुटपात पर भटकने लगी पता नहीं कौन सा दिन हमारे लिए एक सुनहरा सवेरा लेकर आएगा वो दिन भी जल्दी आ जाएगा माजी मेखा तुमें क्या हो गया लगता है कि कुछ ना खाने की वज़े से इसको चक्कर आगया है माजी चकर तो आई जाएगा आखिर हम सुभा से बस चले ही जा रहे है मेखा आके खोलो ओ भगवान क्या हो गया मेरी बहु को कमला पागलो की तरह अपनी बहु को होश मेलाने के लिए और उसे कुछ खिलाने के लिए दुकानों पर जा जा कर पानी और कुछ खाने को भीक सी माँगने लगी अरे भाई सहाब मुझे थोड़ा सा पानी और कुछ खाने को दे दो मेरी बहु बेट से है और वो बेहोश हो गई है उसी को केलाना है अरे जाओ जाओ बूड़ी अम्मा तुम्हारे जैसी नजाने कैसे ही कितने जूट बोलती हूँ यह ओरतिया यहां आती है ठिकलो यहां से मेरी दुकान में कुछ भी फाल तु नहीं है मेरी बस थोड़ी से मदद कर दो अम्मा दफा हो जा बिचारी कमला ऐसे थोड़े से पानी और खाने के लिए भीक मांगने लगे सभी दुकानदारों ने उसे भगा दिया अंत में एक फुटपात तिरबाल में रहने वाले परिवार ने कमला की मदद की शुक्रिया तुम सभी का जिनके पास देने को था उनके पास दिल नहीं था और जो खुद ना जाने कैसे कैसे अपना गुजारा करते हैं उन्होंने मेरी मदद की शुक्रिया लोग सही बोलते हैं कि या तो भगवान पैसा देता है या फिर दिल दोनों एक साथ होना नामुम्किन जैसा है शुक्रिया कमला उन लोगों के पास से लाया हुआ थोड़ा सा आटा और पानी अपनी बहुओं के पास ले आई और मेगा के मुँपर पानी का छीटा डाल कर उसे जगाया शुक्रिया तुझे होश आ गया बहु अब तुम तीनों यहीं रहो पहले कुछ खालो उसके बाद हम रहने को ठीकाना ढूणेंगे मा हमें यहीं एक खाली कुटिया मिली है चली हम अपना सर उसी के नीचे ढख लेंगे सच लेकिन तुम तो मेगा के पास थी फिर कैसे मैं मेगा के लिए पानी ढूणने गई थी मुझे वो तब मिली अच्छा तो चलो बहूँ वही चलते हैं कमला और उसकी भहूँ उसकोटिया में चली गई और उन्होंने उसी के पास उगी हुई हरी घास को तोड़ लिया और उसे आटे के साथ गूंद कर उसकी हरी हरी रोटिया बना दी अभी तो मेरे पास तुमें खिलाने को यही है मेरी बहूँ ये लो ये घास की रोटिया खा लो हम ये खा तो लेंगे माजी लेकिन आप ये वादा कीजिए कि आप हमें कोई भी काम करने से अब रोकेंगी नहीं एक दिन की ही गरीबी ने हमें घास की रोटिया खिलवा दी हम कपड़े दोने जैसा मेहनत का नहीं लेकिन किसी के घर का खाना बनाने जैसा काम तो कर ही दिया करेंगे ठीक है बहुओ, अगर तुम कर सकती हो, तो करो हम आपकी मुहबबत जानते है मा आप हमसे बहुत प्यार करती हो, लेकिन काम करना हमारे लिए जरूरी है ठीक है, मैं समझ गई, लेकिन हाँ, जरूरत से ज्यादा काम मत करना ठीक है, फिर क्या था, अगले दिन तीनों ही बहुएं काम ढूनने लगी और उन तीनों कोई एक बड़े स्कूल की रसोई में बच्चों के लिए खाना बनाने का काम मिल गया उसके बाद से फिर कभी उन्हें घास की रोटिया नहीं खानी पड़ी अब उनके पास एक अच्छी सी छट भी थी जिससे उन्होंने हर फुटपात के गरीब की मदद की और इसी बीच इनकी डिलिवरी भी हो गई और अब वो लोग खुशी-खुशी रहने लगे थे